Dear students, welcome to my YouTube channel. आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो इस वीडियो में मैं आपको पढ़ाने वाला हूं चौथे चैप्टर में जो बचा था आपका एक टॉपिक coagulation, मैं उसको पढ़ाने वाला हूं। मैंने आपको बताया था कि एक टॉपिक छूटा हुआ है coagulation, जिसको मैं इसमें बताने वाला हूं। एक क्वेश्चन पाँच नंबर का इसमें से फिक्स होता है आपके एग्जामिनेशन में, तो इसलिए इसको पढ़ना बहुत ही ज़रूरी है। एक क्वेश्चन पाँच नंबर का गारंटी देता हूँ एक आएगा, फिगर बनाने के लिए आता है और साथ में पूछ भी देता है उसके बारे में, सचित्र वर्णन करने के बारे में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, वीडियो में अंत तक बने रहिएगा और मैं बताऊंगा जब वो टॉपिक आएगा कि वो कौन सी ऐसी चीज़ है जो पूछता है आपसे पाँच नंबर में, उसके बारे में मैं डिस्कस करूंगा। और जितने लोग नए चैनल पे नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आने वाले और भी नए वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और अधिक से अधिक वीडियो को अपने दोस्तों मित्रों में शेयर करें ताकि उनको भी इसका फ़ायदा मिल सके। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं फटाफट, देर न किए करते हुए। तो मैं आपको बताने वाला हूँ coagulation, स्कंदन। हिंदी में coagulation को क्या बोलते हैं? स्कंदन बोलते हैं। coagulation को हम लोग हिंदी में क्या बोलते हैं? स्कंदन बोलते हैं। अब इसकी आवश्यकता क्यों होती है, सबसे पहले हम लोग इसको जान लेंगे कि इसकी आवश्यकता क्या कब पड़ती है। हमने पढ़ा था पिछले वीडियो में कि sedimentation एक चीज़ होती है जिसमें जो इम्प्योरिटीज होती हैं जल में उनको सेटल डाउन कराया जाता है, ज़मीन तल पे यानी कि बॉटम में बैठाया जाता है। जो sedimentation टैंक होते हैं उनके बॉटम में बैठाया जाता है, सेटल डाउन कराया जाता है। लेकिन अब उस sedimentation में इस coagulation की आवश्यकता क्यों पड़ गई, इसके बारे में हम लोग डिस्कस यहाँ पे करेंगे। तो आपको एक चीज़ पता है, मैंने बताया है आपको तीन इम्प्योरिटीज़ के बारे में। पहली इम्प्योरिटीज़ जिसको हम लोग बोलते हैं सस्पेंडेड इम्प्योरिटी, दूसरी डिजॉल्व्ड और तीसरी कोलाइडल। तीन प्रकार की अशुद्धियां होती हैं, सस्पेंडेड, डिजॉल्व्ड और कोलाइडल। तो सस्पेंडेड के बारे में हम लोग जानते हैं, कोलाइडल के बारे में जानते हैं और डिजॉल्व्ड के बारे में, इन तीनों इम्प्योरिटीज़ के बारे में जानते हैं। तो कुछ ऐसे पार्टिकल होते हैं अशुद्धियों के, इम्प्योरिटीज़ के, अशुद्धियों के, इम्प्योरिटीज़ के कुछ ऐसे पार्टिकल्स होते हैं जो बहुत ही सूक्ष्म होते हैं, बहुत ही छोटे होते हैं। क्या होते हैं? बहुत ही सूक्ष्म कण होते हैं। किस चीज़ के? अशुद्धियों के, इम्प्योरिटीज़ के। किसके? इम्प्योरिटीज़ के। बहुत ही छोटे कण होते हैं जो जल में उपस्थित रहते हैं और जल में सेटल डाउन नहीं होते हैं। किस कारण? उन पे निगेटिव चार्ज होता है, उतने छोटे होते हैं, उतना उनकी डेंसिटी उतनी नहीं होती है जितनी होनी चाहिए सेटल डाउन होने के लिए। मीन्स उनकी जो डेंसिटी होती है, ऐसे पार्टिकल कुछ होते हैं जो छोटे पार्टिकल्स होते हैं जिनकी डेंसिटी क्या होती है, जिनकी स्पेसिफिक डेंसिटी वाटर डेंसिटी से कम होती है, क्या होती है? वाटर की डेंसिटी से, यानी कि जल की घन, जल के घनत्व से, वाटर डेंसिटी से क्या होती है? कम होती है। तो वो क्या होते हैं, वो पूरे जल में, अगर किसी पॉट में, किसी बर्तन में, किसी टैंक में जल रखा गया है तो इसमें इस प्रकार की जो अशुद्धियाँ होती हैं तैरती रहती हैं, सेटल डाउन नहीं होती हैं। तो इनको सेटल डाउन कराने के लिए, इनको इस टैंक में, मान लीजिए sedimentation टैंक है, तो इस टैंक में इनको सेटल डाउन कराने के लिए कुछ केमिकल्स का यूज हम लोग करते हैं और उन केमिकल्स का यूज़ करके इनको जब सेटल डाउन कराया जाता है या सेटल डाउन होने की अभिक्रिया को तेज़ कराया जाता है तो उस क्रियाविधि को हम लोग स्कंदन बोलते हैं। तो स्कंदक की आवश्यकता क्यों पड़ी आपको समझ में आ गया। जैसे मान लीजिए मैं आपसे बात करूं कि कुछ आपके पास कोलाइडल इम्प्योरिटीज हैं, कुछ कोलाइडल, कोलाइडल इम्प्योरिटीज हैं, तो इनकी अगर बात की जाए कोलाइडल इम्प्योरिटीज़ की, तो कुछ ऐसे पार्टिकल्स मान लीजिए, जैसे मान लीजिए मैं सस्पेंडेड की बात कर लूँ आपसे, तो कुछ ऐसे पार्टिकल्स होते हैं जिनका साइज 0.002 mm तक होता है, कुछ ऐसे पार्टिकल्स होते हैं। अब ये कौन से होते हैं तो आपको पता है क्ले के बारे में, आप अच्छे से जानते हैं किसके बारे में, क्ले। जो क्ले इधर दिख रहा है आपको, इधर दिख रहा है, जो क्ले के पार्टिकल्स होते हैं ये 0.002 mm तक के भी होते हैं। कुछ होते हैं सिल्ट के पार्टिकल, जो सिल्ट होते हैं, सिल्ट, इनके भी पार्टिकल लगभग होते हैं 0.06 mm के। कितने? 0.06 mm के होते हैं, mm के। अगर इनको सेटल डाउन कराया जाए तो ये लगभग 10 घंटे का, कितने? 10 घंटे का समय ले लेते हैं। और अगर इनको सेटल डाउन कराया जाए तो ये लगभग 4 दिन तक का समय लेते हैं। कितने का? 4 दिन तक का समय ले लेते हैं। तो आप बताइए, अगर ये पार्टिकल्स 10 घंटे का समय लेते हैं और ये 4 दिन का, तो आपके sedimentation टैंक में sedimentation के लिए क्या 4 दिन अवेलेबल होते हैं आपके पास? नहीं होते हैं। आप 4 दिन में अगर sedimentation कराना स्टार्ट करेंगे तो आपको पूरे water treatment में बहुत समय लग जाता है। तो इसलिए इनको सेटल डाउन कराने के लिए हमें ये विधि प्रयोग करनी पड़ती है, यानी कि coagulation का यूज़ करना पड़ता है। और coagulation में होता क्या है, तो कुछ रसायनों को मिलाया जाता है पानी में, जिससे सेटल डाउन होने की अभिक्रिया जो होती है वो तीव्र हो जाती है, तेज हो जाती है। तो ये हो गया आपका coagulation. अब coagulation की पूरी जो प्रोसेसिंग होती है उसको मैं आपको बताने वाला हूँ कि वो कैसे और कब और कहाँ होती है। तो चलिए एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, क्योंकि एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं इसी वीडियो में बताने वाला हूं आपको, और वो 5 नंबर का आता है। तो इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखेंगे और वीडियो को अंत तक देखेंगे। चलिए आइए चलते हैं, हम लोग स्टार्ट करते हैं।
coagulation को हम लोग स्टार्ट करेंगे यहाँ पे कि coagulation होता क्या है। तो मैंने अभी आपको बताया छोटे-छोटे पार्टिकल्स के बारे में जो सेटल डाउन नहीं होते हैं, तो उनको सेटल डाउन कराने के लिए हम लोग क्या करते हैं, उसमें कुछ केमिकल्स मिलाते हैं। तो उन केमिकल्स को, जो केमिकल्स हम लोग मिलाते हैं सेटल डाउन कराने के लिए, उन कोगुल, उन केमिकल्स को हम लोग coagulants बोलते हैं। क्या बोलते हैं? coagulants बोलते हैं। coagulant, इसको हिंदी में स्कंदक बोलते हैं। हिंदी में इसको क्या बोलते हैं? स्कंदक बोलते हैं। जब स्कंदक की मात्रा को पानी में मिलाते हैं, जो हमारा वाटर सैंपल होता है उस वाटर में मिलाते हैं, सपोज कीजिए वाटर है, तो इसमें, इसमें जो छोटे-छोटे पार्टिकल्स होते हैं, इसमें जो पानी में छोटे-छोटे पार्टिकल्स होते हैं, ये आपको दिखाई दे रहे हैं, ये छोटे-छोटे जो पार्टिकल्स होते हैं ये क्या करते हैं, स्कंदक को मिलाते वक्त ये क्या करते हैं, छोटे-छोटे पार्टिकल्स ये एक दूसरे से आकर्षित होने लगते हैं। जैसे मान लीजिए ये एक यहाँ पे पार्टिकल है छोटा, ये आपको दिखाई दे रहा है, तो इससे बाकी के जो छोटे-छोटे पार्टिकल्स हैं ये क्या होने लगते हैं, आकर्षित होने लगते हैं। और आकर्षित होके क्या करते हैं, ये सभी छोटे-छोटे जो पार्टिकल्स हैं ये क्या करते हैं, आकर्षित होने लगते हैं और आकर्षित होके एक बड़े पार्टिकल का रूप धारण कर लेते हैं। और ये जब बड़ा पार्टिकल, ये इसका भार अधिक हो जाता है, चाहे घनत्व तो जब अधिक हो जाता है, तो ये अपने आप यहाँ आके क्या हो जाता है, सेटल डाउन हो जाता है। तो इसी क्रिया को हम लोग क्या बोलते हैं, स्कंदन बोलते हैं। अच्छा, अब यहीं पे ये जो बड़ा पार्टिकल बनता है इसी को हम लोग फ्लाक बोलते हैं। क्या बोलते हैं? फ्लाक बोलते हैं। ये हमारा क्या होता है, फ्लाक होता है। इसी को हिंदी में हम लोग ऊणिका बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ऊणिका बोलते हैं, फ्लाक या ऊणिका बोलते हैं। यानी कि होता क्या है, स्कंदक को मिलाने से ऊणिका तैयार होती है। यानी कि छोटे-छोटे जो पार्टिकल्स होते हैं वो एक दूसरे के साथ मिलकर एक बड़े पार्टिकल का रूप धारण कर लेते हैं और ये फिर अपने भार के कारण स्वतः ही नीचे आके सेटल डाउन हो जाते हैं हमारे टैंक में। ये होती है क्या, coagulation. अब coagulation के लिए जो हमारा पानी होता है, जो वाटर होता है, उसकी जो टर्बिडिटी होती है वो कितनी होनी चाहिए, वाटर की जो टर्बिडिटी है वो कितनी होनी चाहिए, टर्बिडिटी जो हमारी होती है वो 40 ppm से जब अधिक होती है, जब वाटर की टर्बिडिटी 40 ppm से अधिक होती है तभी हम लोग coagulation विधि का यूज करते हैं। अगर 40 ppm से कम है टर्बिडिटी, अगर इससे कम है तो हम प्लेन sedimentation से ही काम चला लेते हैं, प्लेन sedimentation से ही हमारा sedimentation हो जाता है। अगर इससे अधिक होती है टर्बिडिटी जल में, अगर अधिक होती है तभी हमें क्या करना होता है, coagulation की आवश्यकता पड़ती है। ये भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। अब कुछ स्कंदक होते हैं जिनका यूज हम लोग करते हैं, उनके बारे में हम लोग डिस्कस कर लेंगे कि को-, वो स्कंदक कौन-कौन से होते हैं। तो आइए चलिए मैं आपको बता देता हूँ कौन-कौन से होते हैं स्कंदक जिनका प्रयोग हम लोग पानी में करते हैं स्कंदक के रूप में। तो सबसे जो पहला होता है आपका, वो होता है जिसको आप अच्छे से जानते हैं, एल्यूमिनियम सल्फेट। क्या होता है? Aluminium sulphate.
एल्यूमिनियम सल्फेट, जिसको हम लोग बोलते हैं एलम भी बोलते हैं, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, एलम भी बोलते हैं। एलम यानी कि फिटकरी, हम लोग इसको क्या बोलते हैं, फिटकरी के नाम से भी जानते हैं, या इसी को हम लोग फिल्टर एलम भी बोलते हैं। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, फिल्टर एलम भी बोलते हैं। फिल्टर एलम के नाम से भी इसी को हम लोग जानते हैं। दूसरा होता है हम लोगों का, दूसरा होता है फेरस सल्फेट। फेरस सल्फेट मैं इंग्लिश में ही लिखूंगा इसको क्योंकि हिंदी में भी वही चीज़ होती है। हिंदी में भी फेरस सल्फेट को फेरस सल्फेट ही बोलते हैं। जैसे अगर मैं हिंदी में इसको लिखूं तो यही लिखूंगा, फेरस सल्फेट ही लिखूंगा। तो मैं इंग्लिश में ही केवल लिख रहा हूं ताकि आपका टाइम कम लगे। ये तीसरा होता है फेरिक सल्फेट, तीसरा होता है फेरिक सल्फेट। चौथा होता है फेरिक क्लोराइड, चौथा क्या होता है, फेरिक क्लोराइड। पांचवा होता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। इनका प्रयोग हम लोग करते हैं किसके रूप में, स्कंदक के रूप में। इन सभी का प्रयोग हम लोग करते हैं। मैं हिंदी में भी आप चाहें तो लिख दूंगा, ये फेरिक सल्फेट इसको बोलते हैं, लेकिन एक ही बात हुई, ये फेरिक हमारा क्या होता है, सल्फेट होता है, इसको हम लोग फेरिक क्लोराइड बोलते हैं। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, फेरिक क्लोराइड बोलते हैं। इस प्रकार से अन्य और भी होते हैं जिनका यूज हम लोग करते हैं। इसको हम लोग कैल्शियम, इसको हम लोग कैल्शियम हाइड्रोक्साइड भी बोलते हैं, हाइड्रोक्साइड। इन सभी का हम लोग, इन जितने भी केमिकल्स हैं इनका प्रयोग हम लोग किसके रूप में, coagulants के रूप में करते हैं, स्कंदक के रूप में हम लोग इनका प्रयोग करते हैं। और इसमें सबसे ज़्यादा जो प्रयोग किया जाता है वो किसका किया जाता है, तो वो एल्यूमिनियम का किया जाता है, जो एल्यूमिन सॉरी एल्यूमिनियम सल्फेट का किया जाता है, जिसे हम लोग एलम भी बोलते हैं, जिसे फिटकरी, फिटकरी के बारे में सभी लोग जानते हैं, फिटकरी का यूज सभी लोग जानते हैं बेहतर तरीके से, ये होता है। अब इसकी मात्रा कितनी और कैसे मिलाई जाती है पानी में, मैं आपको इसके बारे में बताने वाला हूं कि इसकी मात्रा कितनी हमें मिलाई जानी चाहिए। मैंने आपको प्री प्रोसेसिंग बता दिया कि फ्लाक कैसे बनते हैं, उस विधि को हम लोग flocculation बोलते हैं। जो फ्लाक बनने की विधि होती है उसको हम लोग flocculation बोलते हैं, मैंने आपको वो भी बता दिया। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। मैं एक चीज़ और आपको बता दूं कि इनको मिलाने की जो विधि है वो कौन-कौन सी होती हैं और कैसे कैसे मिलाया जाता है। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। मैं इसको इरेज करता हूं और इसके बाद मैं आपको बताऊंगा।
कि जो coagulants होते हैं उनको कैसे मिलाया जाता है। चलिए आइए, तो coagulants की बात की हमने, तो अब हम लोग आगे थोड़ा सा इसके बारे में डिस्कस कर लेंगे कि इनको कितनी मात्रा में मिलाया जाता है पानी में। तो एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि डिपेंड करता है कि वो पानी के गुण कैसे हैं। जैसे इनको अगर फीड करना है तो इसको कैसे हम लोग ज्ञात करेंगे, तो डोज की बात कर लेंगे, डोज ऑफ coagulants, स्कंदक की मात्रा, स्कंदकों की मात्रा, स्कंदकों की मात्रा, इसको हम लोग थोड़ा सा डिस्कस कर लेंगे कितनी मात्रा मिलाई जानी चाहिए। तो ये टोटल डिपेंड करता है किस चीज़ पे, कि जो जल का, जो वाटर की क्वालिटी है वो कैसी है, जो हम वाटर, जो जल सैंपल लेते हैं उसकी क्वालिटी कैसी है। तो वाटर क्वालिटी पे टोटली डिपेंड करता है कि इनकी मात्रा कितनी होगी। अब जैसे वाटर क्वालिटी की बात करेंगे तो उसमें पहली चीज़ आ जाती है आपकी कि टर्बिडिटी, उस जल की, उस वाटर की टर्बिडिटी कितनी है, उस वाटर की टर्बिडिटी। टर्बिडिटी मैंने आपको बताया है पिछले वीडियो में, सॉरी पिछले चैप्टर में, जो आपका थर्ड चैप्टर है, सेकंड चैप्टर में शायद मैंने बताया है टर्बिडिटी के बारे में आपको, जो हमारी क्या होती है, जिसको हम लोग बोलते हैं क्या, अविरलता बोलते हैं, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, अविरलता बोलते हैं, या इसी को हम लोग गंदलापन भी बोलते हैं, गंदलापन, ये इसके बारे में मैंने आपको बताया था। दूसरी चीज़ होती है टेम्परेचर, वाटर का टेम्परेचर कैसा है, टेम्परेचर, उसके बाद से colour, colour, pH value, pH value, इन सब चीज़ों पे डिपेंड करता है कि स्कंदक की मात्रा कितनी होगी। इनकी मात्रा पे डिपेंड करेगा, यानी कि वाटर की क्वालिटी पे डिपेंड करेगा कि वाटर की क्वालिटी कैसी है, यानी कि टर्बिडिटी उसमें कितनी है, टेम्परेचर उसका कितना है, उसमें कलर कितना है, उसमें अडर कितना है, उसका पीएच वैल्यू कितना है, इन सब चीज़ों पे डिपेंड करता है कि स्कंदक की मात्रा हमें कितनी मिलानी है। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखना होता है कि अंत में स्कंदक को मिलाने के पश्चात जब sedimentation की क्रिया हो जाती है तो उसके पश्चात जो पानी है उसकी गंदलापन, जो पानी है उसकी टर्बिडिटी कितनी रह जानी चाहिए, 10 से 20 ही रह जानी चाहिए, 10 से 20 ppm रह जानी चाहिए घट के। जैसे मान लीजिए अगर किसी पानी की टर्बिडिटी कितनी है, 50 ppm है, 50 ppm है किसी पानी की टर्बिडिटी, तो स्कंदकों को मिलाने के पश्चात वो कितनी शेष रह जानी चाहिए, 10 से 20 ppm रह जानी चाहिए। बाद में filtration में ये भी खत्म हो जाती हैं जो हमारा पेयजल होता है उससे। तो इस चीज़ का ध्यान रखा जाना चाहिए कि लास्ट में इससे अधिक नहीं बचनी चाहिए टर्बिडिटी की मात्रा पेयजल में।
ये तो हो गया कि हम कितनी मात्रा में मिलाते हैं। अब दूसरी थोड़ी सी बात कर ले, मैंने अभी आपको बताया कि सबसे ज़्यादा जो यूज़ किया जाता है coagulants के रूप में वो होता है हमारा फिटकरी, एलम। तो फिटकरी के बारे में आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कभी कभार, ये भी एक इंपॉर्टेंट है, फिटकरी बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए। फिटकरी के बारे में आपसे पूछ लिया जाता है कभी कभार। एलम, एलम, फिटकरी, फिटकरी। बस वीडियो को आप लोग ध्यान से देखें, पेन रफ अगर कोई ज़रूरत पड़े कुछ लिखना हो तो लिख लें, अदरवाइज ध्यान से सुने और देखें। और नोट्स मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। और नोट्स के लिए मैं आपको चैनल बता देता हूं, मेरा चैनल है होल स्टडी टेलीग्राम पे। आप टेलीग्राम पे जाएंगे, टेलीग्राम पे तो टेलीग्राम पे आपको चैनल है होल स्टडी, मेरा ही चैनल है, मैं लिंक भेज दूंगा। होल स्टडी, होल स्टडी नाम के चैनल पे टेलीग्राम पे आपको पूरी pdf मिल जाएगी, पूरी आपको pdf क्या हो जाएगी, मिल जाएगी इस सब्जेक्ट की। यानी कि इस सब्जेक्ट की पूरे नहीं, लेकिन जितने चैप्टर मैं पढ़ाया हूँ उतने चैप्टर की मिल जाएगी। और उसके बाद आगे मैं एक एक चैप्टर पढ़ाता चला जाऊँगा और आपको एक एक चैप्टर की pdf मैं प्रोवाइड करता चला जाऊँगा। तो टेलीग्राम चैनल पे आप pdf को पा सकते हैं यहाँ से। तो ये फिटकरी मैं आपको बता रहा था किसके लिए, फिटकरी के बारे में, होल स्टडी नाम है, मैं लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, डिस्क्रिप्शन में मैं भेज दूंगा लिंक, परेशान होने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। एलम, फिटकरी की बात कर लें तो फिटकरी के कुछ गुण होते हैं, कुछ एडवांटेज हैं। एडवांटेज, लाभ कौन-कौन से हैं फिटकरी के? क्योंकि हम लोग सबसे पहली चीज़ जानते हैं कि ये अवेलेबल हो जाता है आसानी से। सबसे पहली चीज़ ये कि ये आसानी से उपलब्ध है। ये क्या है? उपलब्ध है आसानी से हर जगह। दूसरी चीज़, इसके रख रखाव में कोई ज़्यादा रख रखाव में ज़्यादा हमें सावधानी बरतने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। ये दो लाभ हो गए। तीसरी चीज़, इससे रंग यानी कि कलर, गंध यानी कि अडर और टेस्ट, और टेस्ट, ये तीनों यानी कि स्वाद, स्वाद ये बने रहते हैं। कलर, अडर और टेस्ट ये क्या होते हैं? फिटकरी के यूज से बने रहते हैं। आप लोगों ने कभी-कभी नोटिस किया होगा या, आ, घर में लोग बताते हैं आपको एक नुस्खा कि जब मुंह का स्वाद खराब हो जाता है तो एज अ माउथ फ्रेशनर आप आधे गिलास पानी में या आधे कप पानी में थोड़ी सी फिटकरी को घोल के और जब उससे माउथ वाश करते हैं तो आपका टेस्ट वापस आ जाता है।
ये फिटकरी का एक गुण होता है टेस्ट वाला, यानी कि वो सीधे सीधे ये कहा जाए तो डिसइंफेक्शन का काम करता है, डिसइंफेक्शन करता है। जितने भी कीटाणु होते हैं, जितने भी बैक्टीरिया होते हैं, उनको मारने का काम करता है। कौन? जो हमारा एलम होता है, जो हमारी फिटकरी है ये। तो इसलिए एक तरह से कहा जाए तो ये किस चीज़ का काम करता है, तो चौथा बात कर लें तो ये डिसइंफेक्शन का भी काम करता है, डिसइंफेक्शन का भी काम करता है, डिसइंफेक्शन का भी, यानी कि रोगाणुनाशन का भी काम करता है, रोगाणुनाशन का भी काम करता है। इस चीज़ को हम लोगों को ध्यान में रखना है। जैसे क्लोरिनेशन, जैसे क्लोरिनेशन होता है तो उसमें क्लोरीन की मात्रा मिलाई जाती है तो हमारे डिसइंफेक्शन का काम खत्म हो जाता है। वैसे ही फिटकरी भी क्या करती है, एक तरह से डिसइंफेक्टर है, डिसइंफेक्शन का काम करती है। ये लाभ हो गए। अब कुछ डिसएडवांटेज भी हैं, जो हमारी फिटकरी होती है इसके कुछ डिसएडवांटेज भी हैं। डिसएडवांटेज की बात करेंगे, हानि, तो इसकी हानियों की बात करेंगे तो हानियों में सबसे पहली जो चीज़ आती है, बहुत ज़्यादा हानियाँ नहीं है लेकिन इसके यूज़ की कुछ हानियाँ, हर चीज़ के कुछ लाभ होते हैं तो कुछ हानियाँ भी होती हैं। तो इसमें सबसे पहली चीज़ ये होती है कि जो हमारे स्लज होते हैं, मैंने आपको अभी बताया भी था, जो हमारे स्लज होते हैं वो, जिनको हम लोग हिंदी में आपंक बोलते हैं, ये आपंक की बात कर लें तो जो हमारे आपंक होते हैं ये थोड़े कठिनाई से नीचे तली में बैठते हैं। कभी कभार ऐसी कंडीशन आ जाती है, सॉरी ये हमारा स्लज होगा, कभी कभार ऐसी कंडीशन आ जाती है कि इनको जल से अलग करना बहुत ही कठिन हो जाता है, यानी कि अशुद्धियों को जल से अलग करना थोड़ा सा कठिन कभी कभार हो जाता है। तो उसके लिए फिर हमें अलग से क्या करना पड़ता है, जो वाटर होता है, जो वाटर होता है, जो वाटर होता है उसमें एल्यूमिन सॉरी एल्यूमिनियम मिलाने के पश्चात भी इस वाटर में हमें क्या करना पड़ता है, अलग से सोडियम सिलिकेट मिलाना पड़ता है, सोडियम सिलिकेट हमें मिलाना पड़ता है। तो ये जो सोडियम सिलिकेट जब मिला देते हैं, इस जल में हमने क्या किया, फिटकरी मिलाया, एलम मिलाया, और उसके बाद भी ये अपंक जो होते हैं सेटल डाउन नहीं होते हैं। तो फिर हमें उसमें क्या करना पड़ता है, सोडियम सिलिकेट मिलाना पड़ता है, और तब ये जो स्लज होते हैं इसमें ये सेटल डाउन हो जाते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि कभी-कभार ऐसी कंडीशन आती है कि जब हम इसको एज अ coagulants यूज़ कर ही रहे हैं उसके बाद भी हमें कुछ केमिकल का यूज़ करना पड़ता है, तो इसलिए इसकी एक हानि है। दूसरी चीज़, फिटकरी का यूज़ करने से पहले हमें पीएच वैल्यू को कंट्रोल करना पड़ता है, ये तो पहली चीज़ हो गई। दूसरी क्या कि जो हमारे वाटर का पीएच होता है उसको भी कंट्रोल करना पड़ता है। अगर पीएच वैल्यू सही नहीं है वाटर की तो वो जो हमारा जल होता है उसमें फिटकरी की उचित वैल्यू मिला, उचित मात्रा मिलाने से coagulation की क्रिया नहीं हो पाती है। तो इसके लिए जो पीएच वैल्यू पानी का होता है वो कितना होना चाहिए, 6.5 टू 8.5 होनी चाहिए। 6.5, अगर 6.5 से कम होती है पीएच वैल्यू तो ये काम नहीं करती है जो हमारी एलम है। तो ये एलम की लाभ और हानियाँ हो गई। अगर आपसे आता है, पूछा जाता है तो ये लिख लेंगे। एक तो ये क्वेश्चन बन गया जो बहुत ही आपके लिए क्या है, इंपॉर्टेंट है, बहुत ही आपके लिए क्या है, इंपॉर्टेंट है। दूसरी चीज़ मैं आपको बता दूं, मैं आपको टेलीग्राम का चैनल यहाँ पे लिख दूंगा, आ, परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब उसके बाद से मैं आपको बताऊंगा कि जो स्कंदन होता है इसमें जो अनुकूलतम मात्रा है उसको निर्धारित कैसे किया जाता है, जो मात्रा है स्कंदक की उसको निर्धारित कैसे किया जाता है। तो निर्धारित करने के लिए हमारे पास एक जार टेस्ट होता है, वो किया जाता है। तो आइए चलिए मैं आपको बताता हूँ कि ये जो ऑप्टिमम डोज है ये कैसे फाइंड किया जाता है। चलिए मैं इसको इरेज कर देता हूँ और फिर मैं आपको बताता हूँ। ये मैं इसको भी इरेज कर देता हूँ। चलिए, optimum dose of coagulant, optimum dose of coagulant, coagulant की उचित मात्रा का निर्धारण, स्कंदक की उचित मात्रा का निर्धारण, मात्रा का निर्धारण। चलिए, तो इसमें मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि इसमें इसको कैसे हम लोग ज्ञात करते हैं। सबसे पहले बात ये, तो इसकी डिफिनीशन क्या होती है मैं आपको सबसे पहले ये बता दूं कि ये जो मात्रा होती है, जो क्वांटिटी होती है, जो डोज होती है स्कंदक की, वो वह होती है कि सबसे न्यूनतम, सबसे न्यूनतम मात्रा में स्कंदक की सबसे न्यूनतम मात्रा को पानी में मिलाने पर जब अच्छे फ्लाक बन जाए, ऊर्णिका, अभी मैंने आपको फ्लाक के बारे में बताया था कि छोटे-छोटे जो पार्टिकल्स होते हैं, छोटे-छोटे जो पार्टिकल्स होते हैं इम्प्योरिटीज़ के, वो एक साथ जब मिल के बड़े हो जाते हैं तो उसे हम लोग फ्लाक्स बोल, बोलते हैं। तो जब क्या होता है कि बहुत ही कम मात्रा स्कंदक की मिलाकर और अच्छी मात्रा में फ्लाक हम लोग ऊर्णिका बना लेते हैं तो उसे ही हम लोग क्या बोलते हैं, स्कंदक की निर्धारित मात्रा या अनुकूलतम मात्रा कहते हैं। उचित मात्रा या अनुकूलतम मात्रा भी इसको हम लोग बोलते हैं। ये होती है हमारी अनुकूलतम मात्रा। अब चूंकि फिटकरी का यूज हम लोग सबसे ज़्यादा करते हैं, किसके लिए? स्कंदक के लिए हम लोग सबसे ज़्यादा यूज किसका करते हैं? एलम का, फिटकरी का। एलम का ही यूज हम लोग सबसे ज़्यादा करते हैं, तो फिटकरी की मात्रा ही हम लोग निर्धारित करते हैं। किसकी मात्रा? फिटकरी की मात्रा ही हम लोग निर्धारित करते हैं। तो इसके लिए एक जार टेस्ट होता है। एक क्या होता है? जार टेस्ट। तो ये जार टेस्ट कैसे किया जाता है मैं आपको इसके बारे में बताऊंगा। जार टेस्ट, इसको हिंदी में भी जार परीक्षण ही बोलते हैं। इसको हिंदी में भी हम लोग क्या बोलते हैं? जार परीक्षण ही बोलते हैं। तो जार परीक्षण में नॉर्मली होता क्या है कि छः जार लिए जाते हैं। क्या किए जाते हैं? छः जार लिए जाते हैं। ये आपको दिखाई दे रहा है, थोड़ा सा टेढ़ा हो जा रहा है, चलिए मैं फिर से बता, बता देता हूँ आपको। ये इसमें होता क्या है, इसमें इस प्रकार से छह जार लिए जाते हैं। ये ये आपको दिखाई दे रहा है, ये कुछ इस प्रकार से। ये जार नंबर एक होता है, दो होता है, तीन होता है, ये चार होता है, ये पाँच होता है और ये छः होता है। मैं यहाँ पे भी लिख दिया हूँ, वैसे आप चाहें तो यहाँ भी नीचे भी लिख सकते हैं, इसको कोई दिक्कत नहीं है, आप इसको नीचे भी लिख सकते हैं। ये और इन जार को, ये जो ये जार होते हैं, इनको एक स्टैंड पे रख दिया जाता है, स्टैंड पे रख दिया जाता है या दीवार होती है, वाल होती है, इस पे हम लोग इस प्रकार से रख देते हैं। ये ये कुछ इस प्रकार से हम लोग इस पे रख देते हैं। उसके बाद इसमें क्या करते हैं, तो इसमें हम लोग पानी की मात्रा भरते हैं। क्या करते हैं? पानी की मात्रा को भरते हैं। जो हमारा सैंपल होता है, जो वाटर सैंपल होता है, एक ही प्रकार के वाटर सैंपल को इसमें क्या करते हैं, भरते हैं। इस प्रकार से हम लोग भर देते हैं। इसमें वाटर सैंपल को इस प्रकार से क्या कर देते हैं, भर देते हैं। ये समान मात्रा में छः के छः जार में हम लोग क्या कर देते हैं, पानी को भर देते हैं इस प्रकार से। ये ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। ये इसमें क्या होता है, इसमें एक पैडल लगा होता है इस प्रकार से। सभी में एक क्या होता है, पैडल लगा होता है। जितने हैं सब में क्या है, इस तरीके से पैडल लगा होता है। ये ये पैडल लगा होता है। और ये जो पैडल है हमारा, ये ऊपर ऊपर एक साफ्ट से इस प्रकार से जुड़ा होता है। एक साफ्ट की सहायता से ये इस प्रकार से जुड़ा होता है। ये हमारा एक साफ्ट है ये, जिसकी सहायता से ये क्या होता है, इस तरीके से आप लोग भी मेरे साथ ही बना लेंगे। ये ये इस तरीके से जुड़ा होता है शाफ्ट की सहायता से, ये, ये कनेक्टेड होता है। इसको हम लोग बोलते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं शाफ्ट। और ये जो शाफ्ट से ये जुड़ा होता है, ये यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, ये, ये कुछ इस प्रकार से, इसको हम लोग ड्राइविंग शाफ्ट के नाम से जानते हैं। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, ड्राइविंग शाफ्ट। ये हमारा ड्राइविंग शाफ्ट होता है। और इसको हम लोग बोलते हैं, ये जो होती हैं इनको हम लोग बोलते हैं स्टीयरिंग रॉड। इनको क्या बोलते हैं, स्टीयरिंग रॉड बोलते हैं, स्टीयरिंग रॉड बोलते हैं। इसको हिंदी में हम लोग बिडोलन छड़ के नाम से भी जानते हैं। हिंदी में क्या बोलते हैं, बिडोलन छड़। अभी मैं इसका काम बताऊंगा कि इसका काम क्या होता है। बिडोलन छड़ इसको हिंदी में बोलते हैं, बिडोलन छड़। ये ड्राइविंग शाफ्ट होती है। और यहाँ पे स्टार्टिंग में यहाँ पे क्या होता है हमारा, तो यहाँ पे इस तरीके से एक हमारे पास ये कुछ इस प्रकार का ड्राइविंग सिस्टम होता है। क्या होता है, ये एक हमारे पास ड्राइविंग सिस्टम होता है ये, और इसी पे ये पूरा काम करता है जो हम लोगों का जार टेस्ट है। अब इसमें होता क्या है मैं आपको ये बता दूं। ये आपका पैडल है, मैंने पहले ही बता दिया कि ये आपके क्या हैं, ये सभी के सभी क्या हैं, ये भी हमारे क्या हैं, ये पैडल हैं। पैडल आप लोग अच्छे से जानते हैं कि पैडल होता क्या है। अब ये आपका जार नंबर एक है, जार नंबर टू है, जार नंबर थ्री है, जार नंबर फोर है, jar number five and jar number six है। अब मैं एक चीज़ आपको बता दूं, सपोज कीजिए मैंने इसमें आपको बताया कि पूरे छः के छः जार में समान मात्रा में वाटर सैंपल को भर दिया गया है। अब इसके पश्चात क्या करना है, मान लीजिए हमने इसमें जार नंबर एक में पाँच पीपीएम एलम की मात्रा मिला दी, इसमें दस पीपीएम, इसमें पंद्रह पीपीएम, इसमें बस बीस पीपीएम, इसमें पच्चीस पीपीएम और इसमें तीस पीपीएम हमने एलम की मात्रा यानी कि फिटकरी की मात्रा मिला दी। ठीक है, छः के छः जारों में अलग-अलग फिटकरी की मात्रा मिलाई जाती है। उसके बाद क्या किया जाता है, उसके बाद ये जो ड्राइविंग सिस्टम है यहाँ से मोटर की व्यवस्था से या हैंडल से, हाथ से भी या जैसे भी हो, हम लोग इनको चलाते हैं। जब इसको चलाते हैं तो ये भी घूमते हैं, ये पैडल ऐसे, जब इनको ऐसे चलाते हैं तो ये पैडल इस तरीके से घूमते हैं और इसमें जो हमारे coagulants की मात्रा यानी कि जो फिटकरी की मात्रा है ये अच्छे से क्या होती है, मिलती है। जब ये पैडल घूमते हैं तो ये अच्छे से मिलती है सभी के सभी जार में। ये आपको दिखाई यहाँ पे दे रहा है। इधर भी एक क्या लगा है, यहाँ पे ये फिक्स होता है, मान लीजिए यहाँ पे ये क्या होता है, फिक्स होता है। ये आपको समझ में आ रहा होगा। ये पुली की सहायता से फिक्स होता है। एक यहाँ भी क्या लगी होती है, सपोज कीजिए पुली लगी होती है जिसकी सहायता से ये फिक्स होता है। अब देखिए होता क्या है, अलग-अलग फिटकरी की मात्रा और वाटर सैंपल सेम रखा गया है इसमें, और यहाँ पे स्टैंड पे जार को रखे गए हैं। ये सभी के सभी क्या हैं, ये सभी के सभी क्या हैं, ये जार हैं, ये सभी के सभी क्या हैं, ये जार हैं। यही आपका फिगर है। अब करते क्या हैं, जब इसको चलाते हैं तो पाँच मिनट तक, कितने मिनट तक मैं आपको लिख देता हूँ, पाँच मिनट तक, पाँच मिनट तक हम लोग इनको चलाते हैं। और किस रफ्तार से चलाते हैं तो मैं आपको ये भी बता देता हूँ, तीस से चालीस चक्कर प्रति मिनट की रफ्तार से चलाते हैं। क्या करते हैं, पाँच मिनट तक हम लोग क्या करते हैं, इधर दिखाई दे रहा है, पाँच मिनट तक हम लोग चलाते हैं इनको। मैं यहाँ पर ब्लैक पेन से लिख देता हूँ, ब्लैक मार्कर यूज करता हूँ। पाँच मिनट तक, पाँच मिनट तक क्या करते हैं हम लोग, तीस से चालीस चक्कर, तीस से चालीस चक्कर पर मिनट की दर से हम लोग चलाते हैं। तीस से चालीस चक्कर पर मिनट की दर से यहाँ से चलाते हैं तो ये पैडल भी घूमते हैं और इसमें ये क्या होते हैं, मिलते हैं। उसके बाद पंद्रह मिनट तक स्लोवली, पंद्रह मिनट तक हम लोग क्या करते हैं, स्लो चलाते हैं इसको। प-, पाँच मिनट इस स्पीड से चलाने के बाद इनको पंद्रह मिनट तक स्लो चलाते हैं। और उसके बाद इसके पश्चात हम लोग क्या करते हैं, आधे घंटे तक, हाफ आवर्स तक हम लोग क्या करते हैं, इनको बिल्कुल स्थिर रहने देते हैं, बिल्कुल स्थिर। सबसे पहले पाँच मिनट तक इस स्पीड से चलाया, पंद्रह मिनट तक स्लो चलाया, उसके बाद हाफ आवर तक बिल्कुल हम लोग क्या कर देते हैं, शांत रहने देते हैं। इसमें ये जार में जल को शांत रहने देते हैं। उसके बाद हम लोग चेक करते हैं कि किस जार में सबसे अच्छे, सबसे कम, सबसे कम जो हमारे एल्यूमिनियम की मात्रा है, जो, अ, फिटकरी की मात्रा है, सबसे कम जिसमें मिली और सबसे अच्छे फ्लाक्स बन गए हों, तो उसी को हम लोग क्या मान लेते हैं, हमारे coagulants की निर्धारित मात्रा या उचित मात्रा माना, मान लेते हैं। जैसे मान लीजिए देखा जाए कि ये जो जिसमें हमने पंद्रह पीपीएम मिलाया था, जिसमें हमने पंद्रह पीपीएम क्या मिलाया था, coagulants की मात्रा मिलाई थी, इसमें अच्छे फ्लाक बन गए, इसकी अपेक्षा भी और इनकी अपेक्षा भी, इन सभी की अपेक्षा भी और इनकी अपेक्षा भी, इसमें अच्छे फ्लाक बन गए। तो हम लोग मान लेते हैं कि इस वाटर सैंपल के लिए पंद्रह पीपीएम मात्रा हमें फिटकरी की मिलानी है coagulants के रूप में, यानी कि coagulation की क्रिया के लिए। आई होप आपको ये बात समझ में आ गई होगी। अब चूंकि एक चीज़ यहाँ से मैं बता दूं आपको कि जो न्यूनतम मात्रा होती है फिटकरी की वो कितनी मिलाई जाती है, तो न्यूनतम मात्रा पाँच पीपीएम मिलाई जाती है और अधिक से अधिक 30 ppm तक मिलाई जाती है, इससे अधिक हम लोग नहीं मिलाते हैं। ये होती है मात्रा फिटकरी की किसके रूप में, एज अ coagulants. ये आपको जार टेस्ट समझ में आ गया होगा, नोट्स आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप लिख लेंगे, यहाँ आप समझ गए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बात करेंगे कि स्कंदक के जो स्टेप्स होते हैं वो कौन कौन से होते हैं। तो चलिए कुछ स्कंदन के जो स्टेप्स होते हैं मैं वो आपको बता देता हूँ। चलिए आइए, तो स्कंदन के जो स्टेप्स होते हैं मैं वो आपको बता देता हूँ कि कौन कौन से स्टेप होते हैं, कौन कौन से चरण होते हैं जिससे स्कंदन की क्रिया संपूर्ण होती है। स्टेप्स इन coagulation, स्कंदन के चरण। चलिए, तो इसमें सबसे पहली चीज क्या आती है, इसमें सबसे पहली चीज जो आती है वो आती है फीडिंग ऑफ coagulants. क्या करना, फीडिंग ऑफ coagulants. स्कंदक का, स्कंदकों का, स्कंदकों का भरना या पानी में डालना, पानी में डालना। दूसरा होता है mixing of, mixing of coagulants. तीसरा होता है flocculation, flocculation जिसको हम लोग उड़न, उड़न बोलते हैं। क्या बोलते हैं, उड़न बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं, स्कंदकों का पानी में मिलाना, स्कंदकों का पानी में मिलाना, ये इसको उड़न बोलते हैं हिंदी में। और जो चौथा होता है वो होता है settling of flocs, settling of floc, यानी कि उर्वरकों का, तली में, तली में बैठना, सेटल डाउन होना यानी कि तली में बैठना। ये स्टेप्स होते हैं किसके, coagulation के। सबसे पहले हमने फीड किया, मिलाया coagulants को पानी में, उसके बाद मिक्स किया अच्छे से, उसके बाद flocculation की क्रिया हुई। flocculation मैंने अभी आपको बता दिया कि flocculation होता क्या है, जिसमें फ्लाक छोटे-छोटे बनते हैं और जो अपने भार के कारण क्या होते हैं, बैठ जाते हैं। उसके बाद सेटलिंग ऑफ फ्लाक, उणकों का तली में बैठना यानी कि सेटल डाउन हो जाना, ये काम होता है। तो ये चारों में से सबसे पहला हम लोग पढ़ेंगे जो होता है आपका फीडिंग ऑफ coagulants. तो फीड करना, coagulants को पानी में फीड करने के लिए भी दो विधियों का हम लोग प्रयोग करते हैं। coagulants को पानी में फीड करने के लिए हम लोग दो विधि का प्रयोग करते हैं। जब सूखे पाउडर के रूप में, जब सूखे पाउडर के रूप में हम लोग मिलाते हैं coagulants को, तो इसे हम लोग बोलते हैं ड्राई फीडिंग मेथड। इनको मिलाने के भी दो मेथड होते हैं, एक होता है ड्राई फीडिंग जिसको हम लोग बोलते हैं ड्राई फीडिंग मेथड, और दूसरा होता है वेट फीडिंग मेथड। इसको बोलते हैं सूखी भरण विधि, इसको बोलते हैं हिंदी में सूखी भरण विधि, और इसको बोलते हैं गीली भरण विधि, गीली भरण विधि। ये दो विधियां होती हैं क्या करने की, फीड करने की coagulants को जल में। तो सबसे पहले विधि ए को पढ़ेंगे, ड्राई फीडिंग विधि। ये क्या होती है, तो ड्राई फीडिंग मेथड को हम लोग पढ़ेंगे कि ये कौन सी होती है। चलिए आइए तो स्टार्ट करते हैं हम लोग। सबसे पहले जो ड्राई फीडिंग मेथड होता है उसको, तो मैं यहाँ पे लिखूंगा सबसे पहली जो है आप, आपकी ड्राई फीडिंग मेथड। इसको केवल ड्राई फीडिंग के नाम से भी बोलते हैं, ड्राई फीडिंग जिसको हम लोग सूखी भरण विधि बोलते हैं, सूखी भरण विधि। अब इसमें क्या होता है, तो इसको मैं आपको फिगर की सहायता से बताऊंगा। तो आइए चलिए मेरे साथ ही आप लोग भी फिगर बना लें और मैं फिगर को बना देता हूं आपके लिए फटाफट। इसमें एक हापर होता है, इसमें क्या होता है, एक हापर होता है। मैं आपको बना के दिखा देता हूं कि इसमें कैसे कैसे चीज़ें होती हैं। चलिए, इसमें एक हापर होता है, ये कुछ इस प्रकार से, ये, और इस हापर में इसके नीचे ये एक चैनल बनी होती है। ये क्या है? एक चैनल है जिसमें रा वाटर भरा होता है। जिसमें क्या है? रा वाटर भरा होता है। ये एक चैनल है जिसमें रा वाटर भरा होता है। यहाँ पे एक इस प्रकार की एक व्यवस्था होती है जिसमें यहाँ पे हेलिकल स्क्रू लगा होता है। ये, ये कुछ इस प्रकार से होती है। ये, ये इसमें केमिकल पाउडर मिले होते हैं। ये इसमें केमिकल मिले होते हैं जो पाउडर्ड केमिकल होते हैं। ये इसमें रसायन चूर्ण भरे होते हैं। ये चालक घिरनी होती है। ये रा वाटर चैनल होती है। और इसमें ये हेलिकल स्क्रू लगे होते हैं। ये क्या है? ये इसमें हेलिकल स्क्रू लगे होते हैं। अब यही होता है इसमें। अब होता क्या है इसमें, देखिए ये जो हापर में, ये जो हमारा हापर होता है, इस हापर में, ये जो हमारा हापर है, ये इस हॉपर में चूर्ण भरे होते हैं और ये जो ड्राइविंग पुली है ये इस रॉ वाटर चैनल से कनेक्ट होती है। इसमें एक वेंचुरी डिवाइस की सहायता से ये जो पुली है ये कनेक्ट होती है, वेंचुरी डिवाइस की सहायता से। जब इसमें रॉ वाटर चैनल में पानी की मात्रा अधिक होती है तो उतनी तेज़ी से ये पुली चलती है और फिर जितनी तेज़ी से ये पुली घूमती है इस हेलिकल स्क्रू की सहायता से, उतने ही ज़्यादा मात्रा में ये चूर्ण जो होते हैं, केमिकल जो होते हैं, ये जो पाउडर्ड केमिकल होते हैं, ये इस चैनल में गिरते हैं। और ये जो पाउडर केमिकल होते हैं ये कौन से होते हैं, तो यही coagulants होते हैं। तो ये coagulants क्या होते हैं, जितनी तेज़ी से घूमती है उतनी तेज़ी से इसमें गिरते हैं। कहने का मतलब ये है, पानी की मात्रा इस चैनल में अधिक होती है तो ये अधिक मात्रा में गिरते हैं क्योंकि अधिक तेज़ी से पुली घूमती है। और पानी की मात्रा जैसे ही चैनल में कम होता है ये कम स्पीड से घूमती है, ये जो हमारी ड्राइविंग पुली है, और फिर ये पानी में उतनी ही कम मात्रा में क्या होते हैं, गिरते हैं जो हमारे केमिकल होते हैं। और इसमें जम न जाएं, रॉ वाटर चैनल में जम न जाएं, कौन, जो हमारे पाउडर्ड केमिकल हैं, इसके लिए इसमें एक स्क्रबर भी लगा होता है। क्या लगा होता है, एक स्क्रबर। ये आपकी क्रिया विधि है किस चीज़ की, सूखी भरण विधि की। आपको समझ में आ गई होगी, बस इसी को अपनी भाषा में लिख देना है कि इस विधि में एक कच्चे पानी की चैनल होती है, एक हापर होता है, हॉपर में एक ड्राइविंग पुली लगी होती है जो हेलिकल स्क्रू की सहायता से बंधी होती है। हेलिकल स्क्रू जो हमारी ड्राइविंग पुली होती है वो रॉ वाटर चैनल में एक वेंचुरी डिवाइस की सहायता से जुड़ी होती है। जैसे ही चैनल में पानी की मात्रा अधिक होती है ये ड्राइविंग पुली तीव्र गति से घूमने लगती है और ये चूर्ण उतनी ही तेज़ी से गिरता है। तो ये हो गई आपकी सूखी भरण विधि। अब दूसरी हम लोग बात करेंगे ड्राइविंग जो सॉरी दूसरी बात करेंगे हम लोगों की जो वेट फीडिंग है, गीली भरण विधि। इसको ये समझ में आ गया होगा आपको, मैं इसको इरेज करता हूँ। दूसरी है आपकी गीली भरण विधि, मैं उसको आपको बताऊंगा फटाफट। चलिए आइए फटाफट मैं आपको बताता हूँ जो गीली भरण विधि है उसको। वेट फीडिंग, वेट फीडिंग, और इसको हम लोग गीली भरण विधि के नाम से जानते हैं। वेट फीडिंग, गीली भरण विधि। अब ये भी दो प्रकार की होती हैं। इसमें किया क्या जाता है, सबसे पहले गीली भरण विधि में सबसे पहले सबसे अच्छी विधि यही होती है गीली भरण विधि। इसमें किया क्या जाता है, पहले coagulants को मिला लिया जाता है थोड़े से पानी में और लिक्विड बना लिया जाता है और उसके बाद उसको पानी में मिलाया जाता है या जो हमारा रॉ वाटर चैनल होती है उसमें मिलाई जाती है। तो उसके लिए किया क्या जाता है इसमें मैं उसको बताऊंगा। तो इसको पानी में, जल में मिलाने की भी दो विधियां होती हैं इसमें भी। अब इसमें कौन-कौन सी दो विधियां होती हैं, एक होती है आपकी पहली इसमें, एक होती है आपकी इसमें पहली, ये आपकी बी है, और इसमें जो पहली होती है वो होती है कोनिकल प्लग ऑपरेटस। इसमें ऑपरेटस का यूज किया जाता है किस चीज़ के लिए, पानी में मिलाने के लिए coagulants को। तो इसमें जो पहला होता है वो होता है कोनिकल, प्लग ऑपरेटस। ये होता है आपका कोन, जिसको हम लोग हिंदी में बोलते हैं शंकु, शंकुनुमा प्लग, प्लग उपकरण। और दूसरा होता है आपका एडजस्टेबल वियर ऑपरेटस, इसको हम लोग हिंदी में बोलते हैं समायोज्य, समायोज्य वियर उपकरण। ये दो उपकरणों का यूज करते हैं हम लोग किस चीज़ के लिए? पहले गीली भरण विधि में जल में घोल लेते हैं पानी को और उसके बाद उसको मिलाने के लिए जल में, यानी कि भरने के लिए, डालने के लिए, फीड करने के लिए दो उपकरणों का प्रयोग करते हैं। अब मैं एक एक करके इसको बनाऊं, बताऊंगा फिगर के माध्यम से। और एक चीज़ मैं बता दूं, इन दोनों में से, इन दोनों में से एक क्वेश्चन जरूर आता है। अगर वेट फीडिंग की बात करें, जैसे आपसे क्वेश्चन पूछ दिया कि वेट फीडिंग को सचित्र वर्णन कीजिए, या फिर आपसे पूछ दिया कि कोनिकल प्लग ऑपरेटस को सचित्र वर्णन कीजिए, या फिर आपसे पूछ दिया कि एडजस्टेबल वियर ऑपरेटस का सचित्र वर्णन कीजिए, तो आपको पाँच नंबर में क्वेश्चन आ जाता है। ये निश्चित रूप से आता है एक क्वेश्चन, या तो वेट फीडिंग मेथड के बारे में या ड्राई फीडिंग मेथड के बारे में आपसे पूछा जाता है। एक क्वेश्चन यहाँ से फिक्स है। चलिए तो इसको आसानी से समझ लीजिए और देख लीजिए, और बहुत ही आसानी से आप क्या कर पाएंगे, इसको लिख पाएंगे या बना पाएंगे। तो चलिए मैं इसको इरेज करता हूँ और यहाँ पे एक एक को मैं बता देता हूँ आपको, एक एक के बारे में मैं बता देता हूँ। तो सबसे पहले मैं शंकुनुमा प्लग उपकरण को बताऊंगा फिगर की सहायता से कि ये होता क्या और कैसे काम करता है। तो आइए चलते हैं मेरे साथ, आप लोग भी फिगर को फटाफट क्या करेंगे, बनाएंगे। देखिए इसमें दो क्या होते हैं, यहाँ तक दिख रहा है आपको, बिल्कुल दिख रहा है। इसमें दो चैनल होती हैं, ये कुछ इस प्रकार की, ये, ये आपको दिखाई दे रहा है। चलिए मैं इसको बनाने की कोशिश करता हूँ थोड़ा तीव्र गति से, आप लोग भी इसको देखेंगे। ये, ये हमारी रॉ वाटर चैनल होती है। ये क्या है, हमारी रॉ वाटर चैनल है, और इसको हम लोग बोलते हैं फ्लोट चैम्बर। इसको क्या बोलते हैं हम लोग, फ्लोट चैम्बर बोलते हैं। ये क्या है, रॉ वाटर चैनल है। और ये आपका क्या है, ये आपका है, इधर दिख रहा है, दिख रहा है फ्लोट चैम्बर है। इस फ्लोट चैम्बर में एक फ्लोट क्या होता है, इस तरीके का एक फ्लोट इस प्रकार से धुरी के साथ जुड़ा होता है। और इसमें क्या होता है, इसमें एक इस प्रकार से मैं आपको दिखा देता हूं, ये ये आपको दिखाई दे रहा है, ये इसमें एक कोनिकल, ये जो कोनिकल प्लग होता है ये जुड़ा होता है। ये ये केमिकल टैंक होता है। ये क्या है आपका, तो ये आपका केमिकल टैंक है, इसमें केमिकल भरा होता है। ये ये आपका केमिकल टैंक होता है, जिसमें यहाँ से हम लोग क्या करते हैं, यहाँ से एक टोटी के माध्यम से, जिसको हम लोग वाल्व कहते हैं, ये एक टोटी के माध्यम से केमिकल फीड करते हैं, केमिकल फीड करते हैं। इसमें केमिकल टैंक में, एक केमिकल टैंक में केमिकल हम लोग क्या करते हैं, फीड करते हैं। और ये जो होता है, ये यहाँ पे ये इस तरीके से कनेक्ट होता है एक पुली के माध्यम से। ये जो हमारा ये कोनिकल जो प्लग होता है, ये जो हमारा कोनिकल प्लग होता है, ये एक डोरी के माध्यम से, एक रस्सी के माध्यम से यहाँ एक पुली से क्या होता है, कनेक्ट होता है। यहाँ एक पुली होती है जिसकी सहायता से ये क्या होता है, कनेक्ट होता है। ये कुछ इस प्रकार से। ये क्या है, ये पुली है एक, ये एक पुली है जिससे ये कनेक्ट होता है। और यहाँ पे ठीक इसी प्रकार से ये जो शाफ्ट होता है, ये ये हमारा क्या होता है, फ्लोट होता है, जो यहाँ पे रैक और पिनियन की सहायता से क्या होता है, रैक और पिनियन की सहायता से ये जुड़ा होता है किससे, रैक और पिनियन की सहायता से। और फिर यहाँ पे एक पुली लगी होती है जिससे ये हमारा क्या होता है, कनेक्ट होता है। ये कुछ इस प्रकार से। ये हमारा क्या है, रैक और पिनियन है, ये आपको दिख रहा है रैक और ये पिनियन होता है। और यही पूरा क्या है इसका, ये आपको दिखाई दे रहा है, ये कोनिकल प्लग है। अब देखिए ये पूरा आपका फिगर हो गया। अब इसी में आपको देखना है, यहाँ से केमिकल के जो पाउडर होते हैं इसमें फीड होते हैं। ये जो हमारा केमिकल टैंक है इसमें ये फीड होते हैं। अब क्या होता है, जब ये हमारा चैनल है इसमें पानी की मात्रा बढ़ती है, जब इसमें पानी की मात्रा बढ़ता है इस चैनल में, जो रॉ वाटर चैनल है, तो इससे ये हमारी जो फ्लोट चैम्बर है ये भी कनेक्ट है। तो इस फ्लोट चैम्बर में भी पानी की मात्रा बढ़ती है। जब इसमें पानी बढ़ेगा तो इसमें भी पानी बढ़ेगा, जब इसमें पानी बढ़ता है तो ये फ्लोट ऊपर उठता है, और जब ये फ्लोट ऊपर उठता है तो ये जो आपका कोनिकल प्लग है ये भी ऊपर उठता है। ये आपको दिखाई दे रहा है कि ये जो आपका कोनिकल प्लग है ये भी ऊपर उठता है। और जब ये कोनिकल प्लग ऊपर उठता है तो ये जो छिद्र होता है इस केमिकल टैंक में जो छिद्र होता है ये खुल जाता है, और जब ये छिद्र खुल जाता है तो ये जो केमिकल है इसमें आके प्रवाहित होने लगता है। इस, इस जो चैनल है रॉ वाटर चैनल, इसमें प्रवाहित होने लगता है। और जैसे ही इस रॉ वाटर चैनल में पानी की मात्रा कम होती है, फ्लोट इस फ्लोट चैम्बर में भी पानी की मात्रा कम होती है, तो ये फ्लोट नीचे आता है। फिर जब ये नीचे आता है तो ये हमारी कोनिकल प्लग भी नीचे आती है और ये जो छिद्र है ये बंद हो जाता है और केमिकल इसमें आना बंद हो जाता है। यानी कि जितनी अधिक तेज़ी से इस चैनल में पानी या अधिक आता है उसी हिसाब से केमिकल इसमें क्या होते हैं, फीड होते हैं। तो ये आपका पूरा हो गया कोनिकल प्लग ऑपरेटस, जिससे हम लोग भरण करते हैं। सबसे पहले मैंने बताया आपको क्या करते हैं, इसमें जब पानी की मात्रा अधिक होती है तो फ्लोट चैम्बर क्या होता है, तीव्र गति से ऊपर उठता है और फिर ये आपका कोनिकल प्लग भी ऊपर उठता है और केमिकल की मात्रा इसमें प्रवाहित होने लगती है अधिक मात्रा में। जैसे ही उल्टी क्रिया होती है तो वैसे ही उल्टी विपरीत दिशा में आके बंद हो जाता है और यही आपकी पूरी प्रोसेसिंग है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, मैं आपको दूसरा बताता हूँ। जो आपका दूसरा था वो था adjustable weir, adjustable weir apparatus. मैं आपको उसके बारे में बताऊंगा, एडजस्टेबल वियर ऑपरेटस के बारे में, वो कैसे काम करता है। वो भी लगभग इसी की तरह कार्य करता है, लेकिन मैं आपको बता देता हूं कि वो काम कैसे करता है। चलिए, देखिए मैं उसके बारे में आपको बता देता हूँ, जो आपका chemical plug sorry adjustable weir operation. दूसरा इसमें मैंने आपको बताया था एडजस्टेबल वियर ऑपरेटस, इसको हिंदी में हम लोग बोलते हैं समायोज्य, समायोज्य वियर उपकरण। ये अब ये कैसे काम करता है, तो ये भी लगभग जो आपका कोनिकल प्लग ऑपरेटस है उससे थोड़ा सा डिफरेंट है, आपको बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा। इसमें भी सेम एक फ्लोट लगा होता है, सेम यही प्रक्रिया होती है। इसमें एक रॉ वाटर चैनल होती है, ये रॉ वाटर चैनल है ये। बस थोड़ा सा अंतर ये होता है इसमें कि इसमें आपको दिखाई दे रहा है कि ये दोनों चीज़ें सेम है, लेकिन यहाँ पे जब हम आते हैं तो यहाँ पे एक अलग चीज़ हमें मिलती है देखने को। ये हमें एक यहाँ पे अलग चीज़ मिलती है देखने को, और ये क्या होती है मैं आपको इसके बारे में बताऊंगा। ये इसमें एक टैंक होता है, ये कुछ इस प्रकार का, इसमें एक टैंक होता है जिसमें हमारा केमिकल भरा हुआ होता है। और फिर इसमें कहाँ से, तो इसमें यहाँ पे एक और टैंक होता है, ये ये कुछ इस प्रकार का, जिसमें ये एक एडजस्टेबल वियर लगा होता है। यही होता है आपका एडजस्टेबल वियर ये, और इस एडजस्टेबल वियर की सहायता से ये काम करता है। यहाँ पे इसमें ये, ये एक टैंक होता है जिसमें वाटर क्या होता है, इधर आपको दिखाई दे रहा है, थोड़ा मैंने टेढ़ा बनाया है, कोई बात नहीं, मैं इसको सीधा कर दूंगा। चलिए, ये कुछ इस प्रकार से होता है।
इसमें केमिकल, इसमें केमिकल को क्या किया जाता है, पाउडर के रूप में भरा जाता है। इसके लिए एक टोंटी लगी होती है जिसे हम लोग वाल्व बोलते हैं। यहाँ से केमिकल क्या होता है, फीड होता है। ये यहाँ से आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ से क्या होता है, केमिकल फीड किया जाता है इस वाले टैंक में। और फिर इस टैंक से ये जो हमारा ये एडजस्टेबल वियर होता है, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, एडजस्टेबल वियर बोलते हैं। ये जो हमारा एडजस्टेबल वियर होता है ये यहाँ पे ऊपर कनेक्ट होता है। ऊपर कनेक्ट क्या होता है, तो ये किस चीज़ से कनेक्ट होता है, तो ये मैं आपको बता दूंगा। ये यहाँ पे एक लोड होता है जिसकी सहायता से ये सपोर्ट से कनेक्ट होता है। ये यहाँ पे एक सपोर्ट होता है ये, और यहाँ पे एक लोड लगा होता है। यहाँ पे क्या होता है, एक लोड लगा होता है। यहाँ पे एक ये क्या होता है, लोड होता है, लोड लगा होता है, इससे कनेक्ट होता है। यहाँ पे एक सपोर्ट होता है और ये फ्लोट यहाँ पे डायरेक्ट ये लीवर आर्म से जुड़ा होता है। ये क्या है, हमारी लीवर आर्म है, जिसको हम लोग उत्तोलक बोलते हैं। जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, उत्तोलक बोलते हैं। ये हमारा इस तरीके का होता है। ये हमारी फीडिंग टैंक होती है। ये इसमें हमारा जो केमिकल होता है, अब देखिए इसमें होता क्या है, ये हमारा फ्लोट है, सेम चीज़ है, बस थोड़ा सा अंतर यहाँ पे आ जाता है कि ये जो है हमारा एडजस्टेबल वियर इसमें लगा होता है। देखिए केमिकल फीड से केमिकल टैंक में केमिकल आता है, इसमें मिल जाता है। मिलने के बाद ये जो एडजस्टेबल वियर टैंक है इसमें इसको हम लोग क्या करते हैं, फिल करते हैं। तो इसमें जब ये आता है तो इसके पश्चात होता क्या है, इसमें ये आता है, फिर यहाँ से ये जो एडजस्टेबल वियर होता है इसमें छिद्र बने होते हैं। ये जो आपको दिखाई दे रहा है इसमें छिद्र बने होते हैं। ये कुछ इस प्रकार का होता है, ये कुछ इस प्रकार का होता है जिनमें, जिसमें इस प्रकार के क्या होते हैं, छिद्र होते हैं। यानी कि जितनी अधिक मात्रा में ये ऊपर उठेगा, जितनी अधिक मात्रा में ऊपर उठेगा उतने ही छिद्र क्या हो जाएंगे, ब्लॉक हो जाएंगे। और जितना नीचे जाता है उतने ही छिद्र यहाँ क्या होते हैं, यहाँ पे ये छिद्र हैं ये खुल जाते हैं। और जब ये छिद्र जितने अधिक मात्रा में नीचे जाने पे खुलते हैं उतने ही अधिक मात्रा में इसमें क्या होती है, फीडिंग होती है। यानी कि इसमें रसायन आता है और फिर इस टैंक से रसायन इस चैनल में आता है और इस चैनल में मिल जाता है। अब ये होता कैसे है तो ये मैं बता दूं। जब चैनल में पानी की मात्रा अधिक होती है तो फ्लोट चैम्बर में भी पानी की मात्रा अधिक होती है और फ्लोट ऊपर उठता है। जब फ्लोट ऊपर उठता है तो इस सपोर्ट के माध्यम से ये लोड नीचे जाता है और जब ये नीचे जाता है तो जो ये एडजस्टेबल वियर है ये भी नीचे आता है। और जब ये एडजस्टेबल वियर नीचे आता है तो मैं आपको दिखा दूं कि अगर यहाँ पे इसको ब्लॉक करने का कोई तरीका हो, सपोज कीजिए अगर यहाँ पे इसको ब्लॉक करने का कोई तरीका हो और आप बताएं कि जब ये यहाँ से ब्लॉक है इसमें दो छिद्र हैं, जब इसमें दो छिद्र हैं तो क्या होता है, तो इसमें से जितना पानी इसमें नीचे आता है या केमिकल जितना नीचे आता है, मान लीजिए ये और, और नीचे आ गया, और नीचे आ गया, तो और नीचे आया तो ये दो छिद्र बंद हो जाएंगे और दो छिद्र या चार छिद्र और खुल जाएंगे। तो आप बताइए पहले वाले से ज़्यादा फीडिंग होगी, यानी कि ज़्यादा केमिकल इसमें प्रवेश करेंगे या अब वाले से, अब वाले से। पहले मात्र दो छिद्र थे, जब ये ऊपर की तरफ था, नीचे आ गया, चार छः या अधिक हो गए, तो जितने अधिक छिद्र होंगे उतने अधिक मात्रा में क्या होंगी, इसमें केमिकल फीडिंग होगी। सेम वही प्रक्रिया होती है, इसमें जि-, जितना ये नीचे जाएगा जो एडजस्टेबल वियर है उतने ही अधिक छिद्र खुल जाएंगे और इस टैंक में, ये जो केमिकल टैंक है, ये जो केमिकल टैंक है इसमें उतने ही अधिक मात्रा में क्या होंगे, आएंगे जो हमारे केमिकल्स हैं, और फिर ये आके यहाँ से इस रॉ वाटर चैनल में मिल जाते हैं। यानी कि इसमें अधिक मात्रा होगी चैनल में किस चीज़ की, पानी की, तो फ्लोट चैम्बर में भी पानी की मात्रा अधिक होगी जिससे ये फ्लोट ऊपर उठेगा और ये वियर आप जो एडजस्टेबल वियर है नीचे जाएगा और जैसे ही नीचे जाएगा इसमें अधिक मात्रा में हमें क्या होंगे, केमिकल फीड होने लगेंगे। और फिर जैसे ही इसमें पानी की मात्रा कम होगी वैसे ही ये ऊपर उठेगा, क्योंकि फ्लोट नीचे आएगा, फ्लोट नीचे आएगा, ये ऊपर उठेगा और जब ये ऊपर उठेगा तो जो केमिकल की मात्रा है इसमें, इस जो हमारे रॉ वाटर चैनल है इसमें कम गिरेंगे, यानी कि इससे ये क्या होता है, बैलेंस होता है। तो ये इस प्रकार से आपका एडजस्टेबल वियर अपरेटस हो गया। किस चीज़ के लिए, गीली भरण विधि के लिए। मैंने आपको दो विधियां बताई, एक वेट फीडिंग मेथड या ड्राई फीडिंग मेथड दूसरा बताया मैंने। तो ड्राई फीडिंग मेथड या वेट फीडिंग मेथड में से एक आपसे पूछा जाता है एग्जाम में, ये आप ध्यान रखेंगे और नोट्स में इसको प्रॉपरली आपका सेंड कर दूंगा। जो आपका चैनल है टेलीग्राम का मेरा, तो टेलीग्राम के जो चैनल पे मैंने आपसे बात किया, टेलीग्राम का जो चैनल है मैंने आपको बताया था कि होल स्टडी करके है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। होल स्टडी नाम का चैनल है टेलीग्राम पे, जिस पे आपको पूरे pdf मिल जाएंगे, जिस पे आपको pdf इसके मिलते रहेंगे और उस pdf से आप क्या कर पाएंगे, पढ़ पाएंगे। तो चलिए आइए इसको, अ, मैं ख़त्म करता हूँ, आगे हम लोग बढ़ते हैं। अब तीसरा जो आपका इसमें स्टेप, जो अगला स्टेप है वो क्या है, मैंने आपको उसके बारे में बताया था कि जो अगला स्टेप होता है वो क्या होता है। चलिए उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा, मिक्सिंग होता है। दूसरा अगला स्टेप क्या होता है, मिक्सिंग होता है। यानी कि ये तो हमने पहले भर लिया, फीड कर लिया, फीड करने के बाद मिक्स करना होता है किन को, coagulants को। जो coagulation का स्टेप होता है उसमें coagulants को क्या करना पड़ता है, जो दूसरा स्टेप है वो क्या है, ठीक, दूसरा, दूसरा स्टेप क्या है, दूसरा स्टेप आपका है मिक्सिंग। आपको याद आ रहा होगा, मिक्सिंग ऑफ coagulants, स्कंदकों का जल में मिलाना, स्कंदकों का जल में मिलाना। ये तो इसमें करना क्या होता है, फीड करने के बाद, coagulants को फीड करने के बाद उनको मिलाने के लिए दो तीन चीज़ों का प्रयोग किया जाता है। जैसे पहला होता है, पहला होता है आपका बफल, पहला होता है आपका जो जिसका यूज हम लोग करते हैं सबसे अधिक, वो होता है बफल टाइप बेसिन, जिसको हिंदी में बोलते हैं हम लोग ब्यारोध, ब्यारोध टंकी। दूसरा होता है फ्लैश मिक्सर, फ्लैश मिक्सर जिसको हिंदी में भी हम लोग फ्लैश मिक्सर ही बोलते हैं या मिश्रक बोलते हैं, फ्लैश मिश्रक। और जो आपका तीसरा होता है वो होता है deflector plate mixer, deflector sorry ये एल है, प्लेट मिक्सर। ये तीन प्रकार के जो ऑपरेटर्स हैं इनका यूज किया जाता है क्या करने के लिए, मिक्स करने के लिए। तो सीधी सी बात है, मिक्स करने के लिए हम लोग इनका यूज़ करते हैं और मिक्स कर लेते हैं। इनसे क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है, बस इसके बारे में अगर आपसे पूछा जाएगा तो इनको लिख देंगे और लिख देंगे उसमें कि कैसे मिलाया जाता है, स्कंदकों को मिला दिया जाता है। बस एक चीज़ का ध्यान रखेंगे कि जो पिछला मैंने बताया उससे दो क्वेश्चन आपके आते हैं। उसके बाद हम लोग जो नेक्स्ट करते हैं, जो तीसरा प्रोसेस करते हैं, ये तो आपका दूसरा हो गया, जो तीसरा प्रोसेस करते हैं वो करते हैं हम लोग flocculation. Flocculation तो जो flocculation होता है इसको हिंदी में हम लोग क्या बोलते हैं, उड़न बोलते हैं। हिंदी में क्या कहते, उड़न बोलते हैं या उड़िका तैयार करना। तो उड़िका तैयार करने के लिए मैंने आपको बताया था कि क्या किया जाता है। उड़िका को तैयार करने के लिए मैंने आपको बताया था कि उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, जो स्कंदक मिलाते हैं उसके बाद से उसको क्या करते हैं, उसमें फ्लाकुलेटर का यूज़ करते हैं। एक फ्लाकुलेटर होता है जिसका यूज़ करते हैं। फ्लाकुलेटर के यूज से हम लोग क्या करते हैं, उसमें फ्लाक बनाते हैं, यानी कि जो छोटे-छोटे फ्लाक होते हैं वो बनना स्टार्ट हो जाते हैं और उन्हीं को हम लोग क्या कर देते हैं, उन्हीं फ्लाक को हम लोग सेटल डाउन करा देते हैं। तो इसके लिए होता क्या है, बस इस चीज़ को हम लोग ध्यान में रखेंगे। तो इसमें जो फ्लाक हो, जो हमारा फ्लाकुलेटर होता है, एक फ्लाकुलेटर यूज होता है, उस फ्लाकुलेटर को एक से तीन मिनट, एक से सॉरी एक से तीन साइकिल या तीन चक्कर तीन चक्कर पर मिनट की दर से, पर मिनट की दर से हम लोग क्या करते हैं, लगभग 25 से 30 मिनट तक चलाते हैं। फ्लाकुलेटर इसमें एक होता है जिसको एक से तीन चक्कर पर मिनट की दर से हम लोग 25 से 30 मिनट तक चलाते हैं। 30 मिनट तक हम लोग क्या करते हैं, इसको चलाते हैं। और उसके पश्चात हम लोग क्या कर लेते हैं, इनको जो जल होता है उसको स्थिर कर लेते हैं। जल को क्या कर लेते हैं, स्थिर कर लेते हैं। और जो हमारी गति होती है, जो हमारी गति होती है जल की, वो जो इसमें flocculation की क्रिया में जो जल की गति होती है, जो जल की गति होती है वो कितनी होनी चाहिए, तो वो होनी चाहिए पंद्रह से पंद्रह से बीस सेंटीमीटर पर मिनट, इससे अधिक नहीं होनी चाहिए। वाटर जो स्पीड होनी चाहिए, जल की जो गति होनी चाहिए वो पंद्रह से बीस सेंटीमीटर पर मिनट से अधिक नहीं होनी चाहिए। हालांकि मैंने पहले आपको बताया था, आपको याद होगा कि साठ से नब्बे सेंटीमीटर पर मिनट तक भी होती है जो जल की गति होती है, किस में, sedimentation में। लेकिन यहाँ flocculation में पंद्रह से बीस सेंटीमीटर पर मिनट से अधिक नहीं होनी चाहिए। इस चीज़ को ध्यान में रखते हैं। और उसके बाद से क्या कर लेते हैं, उन ऊर्णिकाओं को, उन फ्लाकुलेट्स को, उन फ्लाक्स को हम लोग क्या कर लेते हैं, अलग कर लेते हैं। तो चौथा जो आपका होता है, जो चौथा आपका होता है वो होता है settling of floc, settling of floc. मैंने आपको बताया था हिंदी में इसको कि इसको हिंदी में बोलते हैं ऊर्णिका का, ऊर्णिका का तली में बैठना। तली में दिख रहा है नीचे आपको दिख रहा है, तली में बैठना। ये तो ऊर्णिका को तली में बैठने के लिए हम लोग क्या करते हैं, flocculation की क्रिया के पश्चात उनको निकाल के और sedimentation टैंक में रख देते हैं। जो हमारा जल होता है जब उसका flocculation हो जाता है, जब उड़न हो जाता है, जल का जब flocculation हो जाता है यानी कि उसमें छोटे-छोटे फ्लाक बन जाते हैं, उसके पश्चात जल को हम लोग sedimentation टैंक पे रख देते हैं दो से चार घंटे के लिए। कितने के लिए? दो से चार घंटे के लिए। और उसके बाद जब उसमें जो फ्लाक बने होते हैं वो सेटल डाउन हो जाते हैं तो उनको हम लोग क्या कर लेते हैं, बाहर निकाल लेते हैं और जल को बाहर छान के निकाल लेते हैं। तो इस तरीके से पूरी जो हमारी स्टेज है वो कंप्लीट होती है और पूरा चौथा चैप्टर इसी वीडियो में कंप्लीट हो गया। अगले वीडियो में मैं पांचवें चैप्टर के साथ आऊँगा जो है फ्लाग, जो है आपका filtration, और filtration भी बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। उसमें से एक क्वेश्चन पूछा जाता है, रैपिड सैंड फिल्टर और स्लो सैंड फिल्टर में से एक क्वेश्चन जरूर आता है पाँच नंबर का, जो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो मैं अगले चैप्टर में उसको बताने वाला हूं, देखना नहीं भूलिएगा। नेक्स्ट वीडियो आने वाली है उसी की, जो आपका filtration है, एक क्वेश्चन वहां से भी पाँच नंबर का फिक्स रहता है। तो इसी के साथ मैं आज की वीडियो को यहीं पे समाप्त करता हूं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you. और वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे, शेयर करेंगे जितना अधिक से अधिक हो सके अपने दोस्तों मित्रों में, और बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे जिससे आने वाले किसी भी नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Thank you.